तो देखिए फ्रेंड्स, इस स्ट्रेट पैंट की Cutting and Stitching मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो आप लोग इसकी पैंट की Cutting देख लीजिए। इसके जो ऊपर का टॉप है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो ये जो ड्रेस है ये मुझे मेरी सब्सक्राइबर ने Instagram पर सेंड किया था, उन्हीं की रिक्वेस्ट पे मैं इस ड्रेस को बना रही हूँ। तो आप लोग फुल इसका ड्रेस देखना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं। तो चलिए इसकी Cutting और Stitching करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको पैंट को कट करने के लिए ये मैंने लाइनिंग फैब्रिक लिया है। ये सवा दो मीटर फैब्रिक है और ये ढाई मीटर फैब्रिक है। ओके, तो चलिए ये देखिए इसको साइड में अभी रख देते हैं हम इस वाले को। ये मेन फैब्रिक है हमारा और ये जो हमारा लाइनिंग है इसमें हम अपना मेजरमेंट लगाते हैं। ठीक है, तो इसको हम फोल्ड कर देते हैं इस तरह से खोल कर, इस तरह से हम इसको बिछा लेंगे। तो देखिए यहाँ से ये ओपन है। ठीक है, तो ये किनारी वाली साइड से मैंने इसको अपनी तरफ ले लिया है। यहाँ से सबसे पहले देखिए एक मैं स्ट्रेट लाइन यहाँ पर लगा देती हूँ, क्योंकि ये जो हमारा जो फैब्रिक है ये वाला हमने इसको कट करके हटा देना है, इसलिए मैं इसको सबसे पहले इसको यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करती हूँ। तो अब देखिए ये लाइन हमने ड्रॉ कर दिया है। अब ये ऊपर से देखिए एक मैं लाइन यहाँ पर भी ड्रॉ कर देती हूँ। अब देखिए गाइस, हमें मेजरमेंट लगाने के लिए आ, सबसे पहले तो हम फुल लेंथ लगा देंगे। आपकी जितनी भी फुल लेंथ हो उसमें टू इंच प्लस करते हुए यहाँ पर लगा दीजिएगा। फुल लेंथ मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी, तो देखते रहिए आप लोग वीडियो को एंड तक। तो अभी देखिए इसको मैं सीधा करके यहाँ पर हटा देती हूँ। आप लोगों को नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, मैं इसको पूरा दिखाऊंगी फिर से। तो अब देखिए यहाँ पर हमें क्या लगाना है, अपने हिप का जो फोर्थ पार्ट है, जो आपकी जितनी भी हिप है उससे फोर से डिवाइड कीजिए और यहाँ पर लगा दीजिए। मेरी फोर्टी की हिप है तो मैं यहाँ पर टेन इंच पे लगा रही हूँ इस तरह से, और वन इंच एक्स्ट्रा और इसमें मैं नीचे लगा रही हूँ। ठीक है, यानी कि इलेवन इंच पे मैंने इसमें निशान लगा दिया है। फोर्टी की हिप है मेरी। ओके, तो अब इसको यहाँ से सीधा कर देते हैं और यहाँ पर भी हम टेन इंच पर ही लगाएंगे। ये देखिए, तो ये थोड़ा सा तिरछा हो चुका है, इसलिए मैंने इसको इस तरह से लगाया है। अब देखिए यहाँ पर भी मैं टेन इंच पे ही लगाऊंगी। ओके, और यहाँ पर भी टेन इंच पे ही लगाऊंगी और इसको इस तरह से ज्वाइन कर दूंगी। तो ये हो गया अभी हमारा यहाँ से। और यहाँ से देखिए मैं टू पॉइंट फाइव इंच पे एक निशान लगा रही हूँ, यहाँ से इस तरह से शेप देने के लिए। इस तरह से आपको गहराई में नहीं देना है, बल्कि इसी तरह से आप लोगों को देना है, बिल्कुल गहराई में नहीं देना है। तो अब देखिए मैं नी लेंथ लगा रही हूँ यहाँ से, या नी नी लेंथ जो है वो मेरा ट्वेंटी वन इंच पे है इस तरह से। ये देखिए ये ट्वेंटी वन इंच पे मैंने लगा दिया अभी। अब यहाँ पर ये देखिए ये कितना है हमारा टेन इंच है, तो टेन इंच का हाफ हम यहाँ पर लगाएंगे, यानी कि फाइव इंच पे मैंने लगाया है। अब हम नी राउंड लगाएंगे यहाँ पर, आपकी जितनी भी नी राउंड हो, मेरा एटीन इंच है तो मैं उसका हाफ लूँगी नाइन इंच, और उसका भी मैं हाफ करूँगी यहाँ पर फोर पॉइंट फाइव इंच इस तरफ, फोर पॉइंट फाइव इंच इस तरफ, ठीक है। इसी तरह से हमने इसमें लगा देना है। तो आप देखिए ये फुल लेंथ मैंने आप लोगों को दिखाया है। ये देखिए फोर्टी की मेरी फुल लेंथ है, टू इंच मैंने इसमें प्लस किया है। तो आप देखिए यहाँ पर हमने कैसे लगाए थे, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी हमें लगा देना है। या फिर आप लोगों को इस तरह से नहीं लगाना है तो थ्री इंच पे एक निशान लगा दिए और यहाँ पर अपने बॉटम का निशान लगा दीजिए और इसको ज्वाइन कर दीजिए। या फिर आप लोगों को और भी अच्छे से बनाना है इसमें, तो यहाँ पर हमने फाइव इंच लगाया, यहाँ पर भी हम इसमें फाइव इंच फाइव इंच पे ही लगा देंगे। ये देखिए इसके बाद आपका बॉटम जितना भी हो, सेवन इंच का मेरा बॉटम है तो थ्री पॉइंट फाइव इंच इस तरफ, थ्री पॉइंट फाइव इंच मैंने इस तरफ लगा दिया है, ठीक है। सेंटर से मैंने थ्री पॉइंट फाइव इंच लगाया है। अब हम इसको इस तरह से ज्वाइन कर देते हैं। हमने स्ट्रेट पट्टी से ही ज्वाइन करना है, बिल्कुल हमने शेप पट्टी से नहीं करना है गाइस, स्ट्रेट पट्टी से ही हमने ज्वाइन करना है, ठीक है। तो ये हो गया। अभी देखिए अब यहाँ पर यहाँ पर भी हम स्ट्रेट पट्टी से इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, ओके। तो आप चाहो तो ये देखिए यहाँ पर इसको इस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल फिटिंग में आप लोगों को अच्छे से अच्छे से रहेगी, ठीक है। तो अगर आप लोगों को इस तरह से नहीं करना है तो आप सीधा सीधा भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप लोगों को गहराई में बिल्कुल नॉर्मल फिटिंग आप लोगों को चाहिए तो इस तरह से देखिए यहाँ से इस तरह से रखिए इसको और बिल्कुल इस तरह से इसको निशान लगा दीजिएगा। ये भी परफेक्ट ही आती है हमारी, ठीक है। तो चलिए ये कट कर देते हैं। दोनों आइडिया मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो ये जो ड्रेस है उसके साथ जो है थोड़ा सा लूजिंग में ही है पैंट, इसलिए मैंने इसको इस तरह से बनाया है। ये बिल्कुल कंफर्टेबल रहती है, बिल्कुल फिटिंग में भी नहीं रहती है और लूज़ भी नहीं रहती है, बिल्कुल ये परफेक्ट होती है, ठीक है। और बैठने उठने पर भी ये बहुत ही अच्छे से कंफर्टेबल रहती है, इसलिए मैंने इसको इस तरह से बनाया है, ठीक है। तो ये देखिए फ्रंट हमारा इस तरह से कट चुका है। अभी जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ आप इसी तरह से किसी की भी मेजरमेंट से आप इसको कट कर सकते हैं, ठीक है। चाहे वो किसी का भी मेजरमेंट हो गाइज, आप इसी तरह से कट कर सकते हैं। तो अब देखिए इसको मैंने फैब्रिक को आगे ले लिया है और इसमें हम कट करेंगे अपना बैक पीस, ठीक है। तो ये हम फ्रंट ले लेंगे, इसी को हम रखेंगे नीचे लगा कर रखेंगे इस तरह से। जो फैब्रिक है हम ऊपर की तरफ छोड़ देंगे। सवा दो मीटर फैब्रिक मैंने इसमें लिया था, ये देखिए इस तरह से ऊपर हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है वो छोड़ देना है, ठीक है। तो यहाँ से एक सीधी लाइन इस तरह से मैंने फिर से लगा दिया है।
और यहाँ पर देखिए मैं वन इंच एक निशान लगा रही हूँ, क्योंकि हमने बैक पीस में जो है वो वन इंच उठाना है और ये टू इंच हम इलास्टिक के लिए ले लेंगे, ठीक है। इलास्टिक का जो मैं इसी में फोल्ड करूँगी, आप चाहो तो इसको अलग से भी फोल्ड कर सकते हैं, मैं इसी में फोल्ड करूँगी गाइस। तो देखिए यहाँ पर भी टू इंच मैंने इस तरह से चढ़ा दिया है। अब इसको हम यहाँ से ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया अभी हमारा, ये देखिए ये बैक पीस का हमारा इस तरफ हो चुका है। अब देखिए गाइस, अगर आप लोगों को इसमें इलास्टिक लगाना है तो यहाँ पर आप लोगों को एक्स्ट्रा फैब्रिक बढ़ाना होगा। तो मैं टू इंच से थ्री इंच तक इसमें एक्स्ट्रा फैब्रिक इसमें ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसमें इलास्टिक लगाने वाली हूँ। अगर आप लोगों को इलास्टिक नहीं लगाना है, बेल्ट ही लगाना है, तो आप इसमें कुछ भी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए लूजिंग के लिए मैं बढ़ाऊँगी कितना, यह देखिए यहाँ पर। तो अभी देखिए हमें हमें यहाँ पर कितना लेना है। सबसे पहले तो इसको मैंने ज्वाइन कर दिया है अच्छे से। अब देखिए यहाँ पर मैं थ्री इंच का एक और निशान लगा रही हूँ। ये बैक में हमने लूजिंग डाला है, ओके। ये बिल्कुल कंफर्टेबल रहेगी, डोंट वरी। ये देखिए अब हमने इसको इस तरह से ज्वाइन कर देना है, ओके गाइस। तो अगर आप लोगों को इलास्टिक में नहीं डालना है तो आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने टू इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है और नीचे जो है बॉटम में वो उसमें मैंने वन इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है, ओके। तो इस तरह से पट्टी लगाते हुए हमने स्ट्रेट में निशान लगा देना है और यहाँ पर भी हमने इसको इस तरह से लगा देना है। ज़्यादा गहराई में हमने नहीं देना है, वरना ये ऊपर की तरफ चढ़ने लगेगी पैंट, ओके, स्ट्रेट नहीं रहेगी। तो हमने इसको बिल्कुल गहराई में नहीं देना है, ठीक है। तो ये बैक देखिए हमने निशान इसमें लगा दिए हैं। अब इसको हम कट कर देते हैं। तो जिस तरह से मैंने कट लगाया है निशान, बिल्कुल उसी तरह से आप किसी के भी मेजरमेंट से बना सकते हैं, बिल्कुल कंफर्टेबल रहेगी ये पैंट, ठीक है। तो गाइज अगर आप लोगों को कोई डाउट हो तो वो बिल्कुल कमेंट में पूछिए आप लोग, मैं ज़रूर उसमें, और वो जो कमेंट है आप लोगों के इसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, तो मैं आप लोगों को ज़रूर आंसर करूँगी, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से हम कट कर देते हैं अभी पैंट की। ये देखिए वीडियो को एंड तक देखिएगा गाइस, ओके। और नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिए, इसमें हमने जो ड्रेस है वो फुल मैं आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है। तो चलिए अब ये देखिए ये हमने कट कर लिया है। अब हम इसी को रखते हुए इसका जो मेन फैब्रिक है वो हम कट कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए ये हमारा मेन फैब्रिक है, इसको रखते हुए एज इट इज़ हम टू पीस कट कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा फ्रंट है, ठीक है। ये देखिए ये फोर पीसेज है हमारे, और ये देखिए ये हमारा बैक है, ये भी फोर पीसेज है, ओके गाइस। तो चलिए अब हम इसको एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर लेते हैं। ये हमारा लाइनिंग वाला पैंट है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमने आमने सामने रखना है। इसी तरह से आप लोगों को ज्वाइन करना होगा, वरना ये आप लोगों का उल्टा सीधा हो सकता है, इसलिए इसको आमने सामने रखिए इस तरह से और इसको एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर दीजिए, ठीक है।
तो चलिए अब ये मैं सबको एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर देती हूँ, फिर आप लोगों को इसमें आगे क्या करना है ये बता देती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए ये ज्वाइन कर दिया है मैंने, ये हमारे फ्रंट है और ये वाला हमारा बैक है। ये देखिए ये दोनों हमने ज्वाइन कर दिया है। अब देखिए अभी हमने इसको अपना जो क्रॉच है ये वाला इसको सिल देना है हाफ इंच पे। ये क्रॉच हम सबसे पहले सिल देंगे। ये देखिए क्रॉच मैंने सिल दिया हाफ इंच पे। अब हम यहाँ पर इलास्टिक लगाएंगे। ये हाफ इंच में मैंने इसको इस तरह से फोल्ड किया और यहाँ से इसको सिल दिया। तो मैं इसको इलास्टिक के साथ ही सिलूँगी। ये देखिए इस तरह से हाफ इंच पे फोल्ड कर देती हूँ और यहाँ से हम रखते हुए इसको मैं सिल दूँगी। सबसे पहले देखिए यहाँ पर सिलूँगी मैं, इसको अटैच कर दूँगी इलास्टिक को। उसके बाद इलास्टिक जितनी है हमारी उतना ही फोल्ड करते हुए मैं इसको थोड़ा सा लूजिंग छोड़ते हुए इसमें सिल दूँगी, ठीक है। और ये देखिए ये फ्रंट है हमारा। अब इसमें हम डाट लगाएंगे और ये जो हमारा फ्रंट है इसका हमने टेन इंच रखा था, टेन इंच से हम यहाँ पर हाफ लगाएंगे फाइव इंच पे इस तरह से, ठीक है। ये हमारा सेंटर बन चुका है फाइव इंच का और यहाँ से हम हाफ इंच और इधर से भी हाफ इंच और फोर इंच का इसमें डाट मैं ले रही हूँ, ठीक है। ये फोर इंच का मैंने डाट लिया है और दोनों तरफ से मैंने हाफ इंच का इसमें प्लीट्स के लिए ले लिया है। तो हम इसमें एक प्लीट्स बना देंगे। ये फ्रंट है हमारा, ये प्लीट्स हम इसमें लगाएंगे। तो अब इसको हम कॉपी करेंगे दूसरे वाले पे इस तरह से। ये देखिए ये हमारा कॉपी हो जाएगा। ये देखिए ये दोनों डाट हमारे रेडी हो जाएंगे। तो इसमें मैं डाट्स भी बनाकर ले लेती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए अभी हमने इसमें इलास्टिक लगा दिए हैं। अब देखिए इलास्टिक हमने कितना रखना है, आपका वेस्ट राउंड जितना भी हो उसमें चार से पाँच इंच आप इसमें कम कर दीजिए और उसका हाफ यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो इलास्टिक के अकॉर्डिंग कम कीजिएगा, ज़्यादा लूज़ इलास्टिक है तो आप फोर इंच ही कम कीजिए, फाइव इंच कम कीजिए। और अगर आप लोगों का इलास्टिक फाइव इंच ज़्यादा हार्ड है तो उसमें फाइव इंच इसमें कम कर सकते हैं। तो आप देखिए इसको इस तरह से खींचते हुए हम सेंटर में एक सिलाई लगा देंगे ताकि इलास्टिक जो है ये घूमे ना, इसलिए हम इसको इस तरह से लगा देंगे। तो अब ये देखिए ये हमारा फ्रंट है, इसमें मैंने डाट भी लगा दिए हैं। अब इसमें हमने बेल्ट बनाना है, ठीक है। तो ये देखिए हमने जो शर्ट के लिए लेते हैं कैन कैन पट्टी, कैनवस की जो हमारी पट्टी आती है हमारी सवा इंच की, हमने जो बटन पट्टी लगाते हैं फ्रंट में, शर्ट में लगती है ये, ये वही मैंने इसमें ले लिया है, ठीक है। ये सॉफ्ट होती है थोड़ा सा। और ये देखिए मैंने ये फैब्रिक जो लिया है ये फोर इंच की इसकी चौड़ाई है, ठीक है। और इसको हम सबसे पहले देखिए इस पट्टी को यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से हाफ इंच जितना इसको फोल्ड करते हुए यहाँ पर स्टिच लगा देंगे इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच लगा देना है। उसके बाद हमने इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच लगाना है। तो सबसे पहले मैं इसको हाफ इंच पर ही फोल्ड करके आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है। ये देखिए इस तरह से होप कि आप लोगों को ये समझ में आ रहा है। देखिए मैंने हाफ इंच पे फोल्ड करते हुए इस तरह से इसको स्टिच लगा दिया है। उसके बाद हमने इसको इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पर एक दाब की सिलाई लगाते हुए इसको सिल देना है, ठीक है। तो ये हमारी बेल्ट जो है वो रेडी हो जाएगी। ये देखिए रेडी हो चुकी है हमारी बेल्ट। अभी हमने इसको फ्रंट में लगा देना है। ये देखिए हमने इसको उल्टा रखना है और इस बेल्ट को हमने ऐसे रखना है। और ये जो हमने हाफ इंच का फैब्रिक छोड़े हैं बिल्कुल उतना ही फैब्रिक हमने इसको लेकर इस तरह से सिल देना है, ठीक है। तो ये हमारा जो फ्रंट है वो भी रेडी हो जाएगा। उसके बाद हम इसकी साइड की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए बेल्ट हमारा रेडी हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा ये बेल्ट रेडी हो चुका है। तो अब देखिए गाइज इसकी साइड की सिलाई हमने लगाने से पहले हमने इसमें ज़िप लगाना है। ये देखिए इसमें भी मैंने सिलाई लगा दिया है। अब देखिए यहाँ पर हम इसकी साइड की सिलाई लगाएंगे। तो साइड की सिलाई लगाने से पहले हम इसमें ज़िप लगाएंगे। देखिए मैंने ज़िप लिया है, यहाँ पर इसको ज़िप को रखेंगे। हमारा जो ज़िप का एंडिंग है यहाँ पर इसको हाफ इंच ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे। यहाँ से हमने इसको स्टिच लगा देना है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से हमने इसको स्टिच लगाना है, नीचे तक हम इसको हाफ इंच पे स्टिच लगा देंगे नीचे तक, ठीक है। तो ये हाफ इंच पे हमने इसको स्टिच लगाकर उसके बाद मैं इसमें ज़िप अटैच करूँगी। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको सिल देती हूँ, फिर आप लोगों को बताती हूँ। तो देखिए गाइज इस तरह से मैंने इसको सिल दिया है। ये देखिए इस तरह से मैंने ओपन रखा है। ये जो हाफ इंच हमारा फैब्रिक है इसको भी मैंने फोल्ड करके एक स्टिच लगा दिया है ताकि हमने ज़िप लगाने में बहुत आसान हो जाए। अब ये जो ज़िप है हम इसको यहाँ रखेंगे इस तरह से और यहाँ पर ये देखिए बस हमने इसको रखते हुए इसमें सिल देना है। आप चाहो तो इसमें इनविजिबल ज़िप भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से मैं इसको सिल दूंगी, अभी चारों ओर से सिलाई लगा दूंगी और जो दूसरी साइड है वो वाली भी मैंने साइड की सिलाई इसमें लगा देना है। ये देखिए इस तरह से हाफ इंच पर ही सिलना है हमें यहाँ पर। उसके बाद हम ये जो हमारा क्रॉच है ये वाला, ये फुल जो हमारी पैंट की सिलाई है ये वाली हमने इसमें लगा देना है। तो चलिए मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, बिल्कुल आप लोग इसको अच्छे से सिल सकते हैं step by step. Okay guys, तो चलिए ये देखिए मैंने साइड की सिलाई इसमें ये वाले में लगा दी है, ये देखिए नीचे तक, और मैंने जिप भी इसमें लगा दी है। अब जो ये नीचे का है ये हमारा इस वाले में हमने इसको स्टिच कर देना है। वन इंच का गैप मैंने इस वन इंच का फैब्रिक मैंने इसमें छोड़कर इसमें स्टिच कर दिया है। उसके बाद ये जो बॉटम है हमारा ये वाला भी हमने इसको इस तरह से फोल्ड करने हैं वन इंच पे। ओके, तो चलिए गाइस इसको मैं कंप्लीट कर देती हूँ, फिर आप लोगों को इसको आयरन करके अच्छे से बता देती हूँ। तो देखिए मैंने इसको आयरन कर दिया है। इसकी जो सेंटर की जो हमारी क्रीज होती है उसको लगा उस तरह से लगाकर मैंने इसको इस तरह से आयरन करके छोड़ दिया है, ठीक है। तो देखिए ये बॉटम भी मैंने फोल्ड कर दिया है। अब देखिए ये जो ज़िप है हमारा, यहाँ पर थोड़ा सा हमारा जो ओपन है उसमें हम हुक लगाएंगे और इसको कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो गाइस इसकी जो टॉप की वीडियो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, तो ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और मुझे फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर भी। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और इस फैब्रिक में हम टॉप बनाएंगे। बाय, अल्लाह हाफिज़।